Hello everyone, welcome to the official channel of Vector Educators. This is Neelam and I hope guys सभी की प्रिपरेशन जोरों शोरों से शुरू हो चुकी है। एंड गाइस जितने भी क्वेश्चन हम यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं ये सारे प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, मतलब कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। सो, शुरू करते हैं आज का session. So as per the direction in the following question, out of the four alternatives, choose the one which can be substituted for the given words या सेंटेंस. सो यहाँ पर ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का क्वेश्चन है एंड यहाँ से एक से लेके पांच मतलब फाइव क्वेश्चन हैं जो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन के ही मिलेंगे आपको यहाँ पर। सो फर्स्ट पूछा जा रहा है one who is not easily pleased, मतलब जिसे इजीली प्लीज नहीं किया जा सकता, जिसे इजीली सेटिस्फाइड नहीं किया जा सकता, जिसे इजीली आसानी से कन्विंस नहीं किया जा सकता, है ना, उसे क्या कहेंगे। सो, यहाँ पर देखेंगे फर्स्ट वर्ड जो है ये फर्स्ट वर्ड है गलीबल एंड गलीबल का मतलब होता है जिसे हम इजीली परसुएट कर सकते हैं, जिसे इजीली हम लोग कन्विंस कर सकते हैं, उसे हम कहते हैं गलीबल। तो यहाँ लिख देते हैं easily persuaded to believe something, मतलब वो जल्दी से किसी भी बात पर भरोसा कर लेता है, उसे हम कहते हैं गलीबल। सो ये तो हमारा आंसर नहीं होगा कि ये तो आसानी से मानने वाला इंसान है। Then second is fastidious. Fastidious मतलब होता है ऐसा इंसान जो बहुत ही अटेंटिव होता है या बहुत ही कंसर्न्ड होता है, किसके बारे में, about accuracy and detail. So इसे कह सकते हैं concern about accuracy and detail, कि किसी भी चीज, कोई भी चीज उसे डिटेल में चाहिए होती है या बिल्कुल अक्यूरेट चाहिए होती है। मतलब ये तो ऐसा ही इंसान हुआ जिसे इजीली प्लीज नहीं कर सकते कि कोई भी काम हमने ऐसा ही कर दिया एंड बोल दिया कि ये ठीक है, तो ये इंसान तो मानेगा ही नहीं। इसे हर चीज कैसी चाहिए, एक्यूरेट चाहिए, डिटेल्ड में चाहिए, मतलब इसे आसानी से हम कन्विंस नहीं कर सकते। सो सही आंसर हमारा यही होगा फास्टिडियस, क्योंकि ऐसा इंसान जिसे इजीली प्लीज नहीं किया जा सकता किसी चीज से, उसे हम कहते हैं फास्टिडियस। देन नेक्स्ट वर्ड की बात करें इनोसेंट। इनोसेंट मतलब होता है काफी मासूम, भोला भाला, सो ये तो हमारा आंसर नहीं होगा। Then next word is amenable. Amenable का मतलब भी होता है जिसे हम इजीली परसुएट कर सकते हैं या इजीली हम कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे शी हैज एमेनेबल चाइल्ड, मतलब उसका जो बच्चा है वो कैसा है, एमेनेबल है। एमेनेबल का मतलब होगा कि जिसे आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है, परसुएट किया जाता, जा सकता है, उसे एमेनेबल कहते हैं। सो एमेनेबल भी यहाँ पर एलिमिनेट हो जाता है। So the correct choice here would be option number B, that is fastidious. ऐसा पर्सन जिसे आसानी से हम कन्विंस नहीं कर सकते, अपनी बात उससे मनवा नहीं सकते, उसे हम कहते हैं फास्टिडियस। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। A person unselfishly concerned for or devoted to the welfare of others, मतलब दूसरों के वेलफेयर के लिए काम करता है, उसे हम क्या कहते हैं। सो, देखिए आपके पास दो मिनट का टाइम है डिसाइड करने के लिए कि सही आंसर क्या होगा, देन वी विल डिस्कस।
So let's check guys, ऐसा पर्सन जो अनसेल्फिशली दूसरों के वेलफेयर भलाई के लिए काम करता हो। First word is egoist and ego word से ही आपको समझ में आ गया होगा, ये वर्ड तो एलिमिनेट ही हो जाएगा क्योंकि ईगोइस्ट मतलब होता है a self centred person. Self centred मतलब वो जो खुद का ही सोचता हो, या जिसे हम कह सकते हैं यहाँ पर सेल्फिश, इसे हम कहते हैं ईगोइस्ट। ये भी इंपॉर्टेंट वर्ड है काफी। देन अनसेल्फिश, अनसेल्फिश मतलब जो सेल्फिश ना हो, जो सेल्फ सेंटर्ड ना हो। देखिए इसका ये सिनोनिम जो डेफिनेशन दी गई है इसका सिनोनिम ये तो हो सकता है अनसेल्फिश, लेकिन ये बोला जा रहा है कि जो कंसर्न होता है, जो बहुत सोचता है, ये डिवोटेड टू, जैसे कि मदर टेरेसा, जो मदर टेरेसा थी ये अनसेल्फिशली डिवोटेड थी दूसरों की भलाई के लिए, दूसरों की ही भलाई करती थी। सो उसे अनसेल्फिश एक प्रॉपर, अ, वर्ड नहीं होगा, सो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। The next word is altruist and yes the correct choice here would be altruist, uh, sorry altruist, जिसका मतलब होता है ऐसा पर्सन जो दूसरों की भलाई के लिए ही काम करता है। जैसे कि एग्जाम्पल दे दिया मैंने मदर टेरेसा, मदर टेरेसा कैसी थी, एल्ट्रुइस्ट थी, है ना, वो दूसरों की भलाई के लिए जिंदगी भर काम करती रही, so she was altruist. So and ये जो लास्ट ऑप्शन है ये है linguist, and linguist it is related to language, a person who speaks many languages, जो बहुत सारी लैंग्वेजेस बोल पाता है, बहुत सारी, अ, लैंग्वेजेस की स्टडी करता है, उसे हम कहते हैं यहाँ पर लिंग्विस्ट। सो देखिए सही आंसर यहाँ पर होगा option number C. Next question.
सो बोला जा रहा है violation of that which is holy and sacred. जो होली एंड सैक्रेड मतलब कैसा है, पवित्र है, एंड उसे वायलेट कर देना, है ना। वायलेशन मतलब क्या होता है, उल्लंघन कर देना। सो पवित्र चीज का उल्लंघन कर रहा है मतलब अपवित्र कर रहा है उसे, तो उस चीज को क्या बोला जाता है। So first word here is malevolent. And malevolent देखिए यहाँ पर ये एम ए एल मैल, एंड जहाँ पर भी ये एम ए एल मैल आ जाता है ना, ये एक रूट वर्ड है जिसका मतलब होता है बैड। सो मैलीवोलेंट मतलब ऐसा पर्सन जो दूसरों की, दूसरों को हार्म करने की सोचता है, जो दूसरों को हानि पहुंचाता है, जिसकी विश होती है कि हाँ मैं इस, इसको हानि पहुंचाऊँगा, या किसी को मारना, या किसी का मर्डर कर दिया, कहीं बॉम्ब फोड़ दिया, इसे हम कहते हैं malevolent. So showing a wish to do evil to others, जिसे हम कहते हैं मैलीवोलेंट। या देखिए मैल मतलब मैंने बैड कहा, एंड इस मैलीवोलेंट के इक्वल टू आप रख सकते हैं मैलिन को, M A L I G N malign. यहाँ पर भी एम ए एल आ गया, मतलब कि बैड, मतलब कि दूसरों को हानि पहुंचाना, जो एविल है, जो खराब है, है ना, उसे हम कहेंगे। या आप यहाँ पर रख सकते हैं मैलिग्नेंट, मैलिग्नेंट भी यहाँ पर सेम मीनिंग वाला ही वर्ड हो जाएगा। देन इसे आप यहाँ पर रख सकते हैं मैलिशियस को। तो हमने देखा यहाँ पर कि इस रूट वर्ड से हमें चार वर्ड्स मिल गए, malign, malignant, malicious and malevolent. तो इसका मतलब होता है कि जिनकी विश होती है दूसरों को हार्म पहुंचाना, हानि पहुंचाना, दूसरों का बुरा करना, उसे हम कहते हैं मैलीवोलेंट। तो यहाँ बोला जा रहा है violation of that which is holy and sacred, जो होली है एंड सैक्रेड है। सो यहाँ पर ये वर्ड तो इससे रिलेटेड नहीं है कि अपवित्र कर देना किसी चीज को जो चीज बहुत पवित्र है, सो ये वर्ड तो अप्रोप्रिएट नहीं है। लेकिन एक चीज हमने यहाँ से सीख ली कि एम एल मैल बैड होता है, एंड इससे रिलेटेड जितने भी वर्ड है सभी का मीनिंग ऑलमोस्ट मैलीवोलेंट ही होता है। Then second word is sacrilege, and sacrilege का मतलब ही होता है जो इररिलीजियस होता है या जिसे लैक ऑफ रिलीजियस बिलीफ होता है, मतलब वो रिलीजियन को नहीं मानता है, उसे हम कहते हैं सैक्रिलेज या जिसे अपवित्रीकरण कहा जाता है। सो हियर ये जो डेफिनेशन दी गई है उसका सही आंसर होगा option number B. Then next word है बिजर, एंड बिजर का या बिजर कह सकते हैं जिसका मतलब होता है बहुत ही स्ट्रेंज, अनोखा, अजीब, जो कॉमन ना हो, जिसे हम ऑड भी कह सकते हैं या जिसे आप पेक्यूलियर भी कह सकते हैं। सो ये सारे सिनोनिम हो जाएँगे इस बिजर वर्ड के, जिसका मतलब अनोखा, जो कॉमन नहीं हो, जो अनकॉमन हो, जो अजीब सा हो, अनोखा हो, उसे हम बिजर कहते हैं। देन इनिक्यूटिस, इनिक्यूटिस का मतलब होता है जो एविल है, जो वीकेड है, मतलब यही हुआ हानि पहुँचाने वाला, हानिकारक, जो सीनफुल हो, जो इमोरल हो, जो अनैतिक हो, उसे हम कहते हैं इनिक्यूटस। सो ये मेलिवोलेंट का ही सिनोनिम हो सकता है इनिक्यूटस, सो ये भी यहाँ पर एलिमिनेट हो जाएगा। So the correct choice here would be option number B, that is sacrilege, कि जो होली या सैक्रेड पवित्र चीजों का उल्लंघन कर दे, वायलेट कर दे, ये जिसे हम कह सकते हैं कि जो इररिलीजियस है, जो रिलीजियस बिलीफ्स को मानता नहीं, उसे हम कहते हैं सैक्रिलेज। नेक्स्ट क्वेश्चन, So let's check guys, one who has the art of speaking in such a way that sound seems to come from another person या place. ऐसा लगता है कि किसी दूसरे पर्सन की आवाज है, मतलब ऐसा पर्सन जो अलग-अलग दूसरे पर्सन की आवाज निकाल पाता हो, अदर दूसरे एनिमल्स की आवाज निकाल पाता हो, उस पर्सन को क्या कहते हैं, है ना? क्योंकि वन हु हैज आर्ट मतलब उस पर्सन की बात की जा रही है। So first word here is absolutist, and absolutist मतलब क्या होता है? अ पर्सन, अ, जिसे हम कह सकते हैं ऐसा पर्सन जो सपोर्ट करता है, one who supports absolute principle को सपोर्ट करने वाला, कि हाँ ये प्रिंसिपल ऐसा है तो इसी को सपोर्ट करना है, इस तरीके से उस पर्सन को हम यहाँ पर कहते हैं एब्सोल्यूटिस्ट। सेकेंड वर्ड है बिब्लिसिस्ट। बिब्लिसिस्ट का मतलब होता है बिब-, अ, बिबली आया है जो कि बाइबल वर्ड से रिलेटेड है ये, सो बाइबल से रिलेटेड, तो ऐसा पर्सन जो एक्सपर्ट है जिसे हम कहेंगे एन एक्सपर्ट इन बाइबल, जो बाइबल में एक्सपर्ट होता है इसे हम कहते हैं सॉरी बिब्लिसिस्ट, या हम कह सकते हैं ऐसा पर्सन जो स्कॉलर होता है, एक्सपर्ट होता है, जिसने पूरी बाइबल पढ़ ली है, समझ ली है सारी चीजों को, उसे हम कहते हैं बिब्लिसिस्ट। सो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा, फर्स्ट वाला भी एलिमिनेट हो जाएगा। नेक्स्ट इज वेंट्रिलोक्विस्ट। यहाँ पर देखिए एल ओ क्यू आया है एंड यहाँ पर ये एल ओ क्यू जहां पर भी आता है या एल ओ सी जहां पर भी आता है, हमेशा याद रखना है it is related to speaking और it is related to talking, बात करने से रिलेटेड या बोलने से रिलेटेड होता है। सो वेंट्रिलोक्विस्ट ही हमारा सही आंसर होगा, क्योंकि वेंट्रिलोक्विस्ट ही ऐसा पर्सन होता है जो दूसरे पर्सन्स की आवाज निकाल पाता है या दूसरे एनिमल्स की आवाज निकाल पाता है, उसे हम कहते हैं वेंट्रिलोक्विस्ट, है ना।
क्लेवरिस्ट, अब यहाँ पर ये जो क्लेवरिस्ट है इसका मतलब होता है वन हु प्लेज, जो कि प्ले करता है क्या, क्लेवियर। अब यहाँ पर ये जो क्लेवियर है इसका मतलब होता है ये एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, एक म्यूजिकल कीबोर्ड इंस्ट्रूमेंट होता है, एंड इस इंस्ट्रूमेंट को जो प्ले कर पाता है इसे हम कहते हैं क्लेवियरिस्ट। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि ऐसा पर्सन जो दूसरे पर्सन की आवाज निकाल पाए या दूसरे एनिमल्स की आवाज निकाल पाए इसे हम कहते हैं वेंट्रिलोक्विस्ट। अब यहाँ पर थोड़ा डेफिनेशन थोड़ा चेंज करके देते हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए, लेकिन बात वही है। ओके, जो मिमिक्री कर पाता है या कहते हैं ना अडमी ऑफ पर्सन और एनिमल, उसे हम कहते हैं ventriloquist. Next question, so let's check guys, to free somebody from blame, सारे ब्लेम जितने भी इल्जाम लगे उस इल्जाम से किसी इंसान को फ्री कर देना उसे हम क्या कहते हैं। सो, पहला जो वर्ड है ये है हाइब्रो। हाइब्रो का मतलब होता है बहुत ही सोफिस्टिकेटेड जो इंसान होते हैं उन्हें हम कहते हैं हाइब्रो। सो इसका सिनोनिम हो सकता है सोफिस्टिकेटेड, या जिसे हम कह सकते हैं काफी एजुकेटेड, बहुत ही ज्यादा क्वालिफाइड होते हैं, ओवर क्वालिफाइड होते हैं, या जिन्हें हम कल्चर्ड कहते हैं उन्हें कहा जाता है हाइब्रो। सो ये तो हमारा आंसर नहीं होगा। Then next word is exonerate, and yes exonerate is the correct choice कि, अ, किसी पर्सन को सारे इल्जाम से, ब्लेम से मुक्त कर देना उसे हम कहते हैं exonerate. Then next word is escapism. Escapism का मतलब होता है फैंटेसी, जिसे हम कहते हैं फैंटेसी होता है ना, बस इमेजिन करना ऐसा होगा वैसा होगा, दिन में सपने देखना, ये जिसे हम कहते हैं डे ड्रीम्स। तो ये होता है एस्केपिज्म। तो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। And last word is henpeck. Henpeck मतलब होता है टू हैरेस या टॉर्मेंट करना। हैरेस करना स्पेशली वाइफ के द्वारा जब हस्बैंड को हैरेस किया जाता है, टॉर्मेंट टॉर्चर किया जाता है, उसे हम कहते हैं हेनपेक। तो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। So the correct choice here would be option number B, that is exonerate. Next question, and यहाँ पर देखिए गाइस डायरेक्शन चेंज है। यहाँ पर बोला जा रहा है select the most appropriate option to substitute the underlined segment in the given sentence. मतलब कि ये फ्रेज रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है। If no substitution is required select no improvement. अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये जो हाईलाइटेड पोर्शन है इसे आपको रिप्लेस करना है with this given three option, and ये जो लास्ट ऑप्शन है ये तो नो इम्प्रूवमेंट का ऑप्शन है। मतलब कि अगर ये इस सेंटेंस के संदर्भ में, कंटेक्स्ट में अगर ये हाईलाइटेड पार्ट गलत है, तो अगर ये गलत होगा तो इन तीनों में से इसे सही ऑप्शन से रिप्लेस करना है। एंड अगर ये गिवन पार्ट बिल्कुल सही है सेंटेंस के अकॉर्डिंग, ग्रामेटिकली, कंटेक्चुअली, तब आपको आंसर नंबर 4 मार्क करना है, दैट इज नो इंप्रूवमेंट, मतलब किसी भी इंप्रूवमेंट की यहाँ पर जरूरत नहीं है। तो यहाँ आपके पास 2 मिनट का समय मिलता है, देखिए डिसाइड कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा। So let's check guys, and I hope सभी का आंसर आ चुका है। The captain as well as the players were responsible for winning the trophy. So यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट 1, बात किसकी की जा रही है, कैप्टन की, एंड किसकी, प्लेयर्स की। सो सब्जेक्ट 2 यहाँ पर प्लेयर्स हो जाएगा, सब्जेक्ट 1 यहाँ पर कैप्टन हो जाएगा। तो बोला जा रहा है कि ये जो कैप्टन है एज वेल एज प्लेयर है, ये रिस्पॉन्सिबल थे ट्रॉफी विन करने के लिए, मतलब जो जीत हासिल हुई उसके लिए। सब्जेक्ट 1 कनेक्टेड है सब्जेक्ट 2 से using this phrase as well as, okay, it should be as well as, okay, ये एज वेल एज होगा। सो एज वेल एज से कनेक्टेड है, एंड जब भी दो सब्जेक्ट्स कनेक्ट होते हैं एज वेल एज से, तब जो वर्ब आती है ये वर्ब हमेशा सब्जेक्ट 1 के हिसाब से ही आती है। तो यहाँ देखेंगे जो कैप्टन है ये कैसा सब्जेक्ट है, ये बिल्कुल सिंगुलर सब्जेक्ट है, एंड ये जो सब्जेक्ट 2 है ये कैसा है, प्लूरल। अब हम सोचते हैं कि ये सब्जेक्ट एक सिंगुलर है, एक यहाँ पर ये प्लूरल है, तो ये कैप्टन और ये प्लेयर्स मिला के इतने सारे लोगों को मिला के ये तो प्लूरल हो जाएगा सब्जेक्ट, नहीं नहीं, लेकिन ये जो रूल होता है ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का रूल है कि जब भी दो सब्जेक्ट कनेक्ट होते हैं एज वेल एज से, या हम कह सकते हैं लाइक से या अनलाइक से, besides, in addition to, and not, with, together with, rather than, no less than, और भी बहुत सारे यहाँ पर फ्रेजेस है और वर्ड्स है, एंड यहाँ पर ये एज वेल एज भी आएगा, सो इसे भी यहाँ पर लिख देते एज वेल एज। सो जब दो सब्जेक्ट, सब्जेक्ट वन है एंड सब्जेक्ट टू है, ये दोनों कनेक्ट होते हैं इन किसी फ्रेजेस से या इन वर्ड से, तब जो वर्ब आती है ना, ये वर्ब हमेशा कैसी आती है, फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, फर्स्ट सब्जेक्ट के ही अकॉर्डिंग आपको वर्ब यूज करना होता है। अब यहाँ पर बात करें, देखिए कैप्टन फर्स्ट सब्जेक्ट है एंड ये कैसा सब्जेक्ट है, सिंगुलर, एक ही इंसान है। एंड यहाँ पर हमने जो वर्ब देखा ये तो प्लूरल है, ये तो एक से ज्यादा लोगों के लिए यूज की जाती है, लेकिन ये रूल कहता है कि वर्ब आपको फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यूज करनी है। सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, was, the captain as well as the players was responsible for winning the trophy. So ये जो है गिवन जो, अ, हाईलाइटेड पार्ट है ये बिल्कुल गलत है। सो नो इम्प्रूवमेंट तो हमारा आंसर हो ही नहीं सकता। अब यहाँ देखते हैं the captain also the player, ये ऑल्सो से कनेक्ट नहीं होगा। As the captain with the players, ये भी गलत हो जाएगा। The captain as well as the players was, yes, ये यहाँ पर सही होगा। So here the correct option would be option number 3। Next question, let's check guys. The uh, sorry, the director will agree with the proposal if we do not exceed the budget. तो बोला जा रहा है कि जो डायरेक्टर है ये एग्री करेगा प्रपोजल से। अब बात करें ये एग्री वर्ड की, तो एग्री के साथ जब विथ का यूज किया जाता है तब किसी जब पर्सन की बात होती है, किसी पर्सन से जब आप सहमत होते हो, एग्री मतलब सहमत होना है ना, राजी होना। सो, किसी पर्सन से जब आप एग्री होती हो तब एग्री विथ का यूज किया जाता है। एंड जब किसी चीज से एग्री होते हो या किसी चीज या नॉन लिविंग थिंग की जब बात की जाती है, समथिंग की बात की जाती है, तब एग्री टू का यूज किया जाता है। ओके, तो यहाँ बोला जा रहा है the director will agree with the proposal. Proposal क्या है? यहाँ पर नॉन लिविंग थिंग है, ये समथिंग है, कोई इंसान तो नहीं है। जब इंसान का जिक्र यहाँ पर किया जाएगा, इंसान को मेंशन किया जाता है, तब हम यूज करते हैं एग्री विथ का। एंड जब कोई चीज की बात की जाती है, प्रपोजल की बात की जा रही है, नॉन लिविंग थिंग की बात की जा रही है, तो यहाँ पर एग्री विथ नहीं होगा, it should be agree to. The director will agree to the proposal if we do not exceed the budget. So agree by ये तो गलत हो जाएगा, एग्री ऑन नहीं होगा, agree to the proposal yes. So correct choice would be option number 3 here. And यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन भी एलिमिनेट हो जाएगा। Next question, so let's check guys, there is a great degrade in values in modern age. बोला जा रहा है कि ये जो मॉडर्न एज है ना, नया जो मॉडर्न जमाना है ना, इसमें ये जो वैल्यूज थी, जो कल्चरल वैल्यूज थी, इसका क्या हो गया, डिग्रेड हो गया। डिग्रेड नहीं होगा, डिग्रेड तो वर्ब होता है ना, एंड वर्ब तो यहाँ पर बिल्कुल नहीं आएगा। यहाँ पर हमें जरूरत है नाउन की, इसे हम यहाँ से कट कर देंगे। So it should be there is a great degradation. अब डिग्रेडेशन यहाँ पर नाउन है, एंड आप ऐसे भी इसे समझ सकते हैं कि there is a great, great यहाँ पर एडजेक्टिव है, एंड एडजेक्टिव ऐसा वर्ड है जो वर्ब को क्वालिफाई नहीं करता है, ऐसा वर्ड होता है जो एक नाउन को क्वालिफाई करता है ना, एंड यहाँ पर नाउन डिग्रेडेशन होगा, डिग्रेड नहीं होगा। वर्ब के पहले कभी भी एडजेक्टिव नहीं आता है, वर्ब के पहले हमेशा एडवर्ब आता है, क्योंकि ऐसा वर्ड जो वर्ब को क्वालिफाई करता है वो एडवर्ब होता है, है ना। लेकिन ऐसा वर्ड जो नाउन के पहले आए वो हमेशा याद आप रखेंगे कि एडजेक्टिव ही होगा। So it should be there is a great degradation in values in modern age. So here answer should be option number 1, that is degradation of values. No improvement तो नहीं होगा, डेमोन्स्ट्रेशन तो नहीं होगा, डेमोन्स्ट्रेट करना नहीं, एंड डेलिब्रेशन भी नहीं होगा। Next question.
So let's check guys, I hope सभी का आंसर आ चुका है। He sing always when he is having a shower, मतलब वो जब भी शावर लेता है तब वो हमेशा गाना गाता है। अब बात करेंगे सिंग की। सिंग यहाँ पर वर्ब है एंड ऑलवेज क्या है, यहाँ पर एडवर्ब है। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया है कि ऐसा वर्ड जो एक वर्ब को क्वालिफाई करता है, वर्ब के बारे में बताने वाला जो वर्ड होता है वो क्या होता है, एडवर्ब होता है, है ना। नाउन के बारे में जो बताता है वो क्या होता है, ऐसा वर्ड जो नाउन को क्वालिफाई करे, जो नाउन के पहले यूज किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। सो नाउन को क्वालिफाई करेगा वो एडजेक्टिव होगा, वर्ब को क्वालिफाई करेगा वो एडवर्ब होगा। एंड एडवर्ब ऐसा वर्ड होता है जो एडजेक्टिव को भी क्वालिफाई करता है, मतलब एक एडजेक्टिव को क्वालिफाई करने वाला, एडजेक्टिव के पहले जो वर्ड आता है ना वो भी क्या होता है, एक एडवर्ब ही होता है। एंड एडवर्ब को क्वालिफाई करने वाला कौन होता है, एडवर्ब ही होता है। मतलब हमेशा याद रखना है ऐसा वर्ड क्वालिफाई मतलब बताने वाला कि नाउन के बारे में, जैसे मैंने कहा Ram is an intelligent boy, तो राम नाउन है एंड राम कैसा है, इंटेलिजेंट, तो इंटेलिजेंट एडजेक्टिव, नाउन के बारे में जो बताएगा एडजेक्टिव। एडजेक्टिव के बारे में मैंने बोला Ram is, is a very intelligent boy, तो इंटेलिजेंट यहाँ पर एडजेक्टिव होगा। इंटेलिजेंट कितना है, वेरी है ना, तो वेरी किसके बारे में बता रहा है, इंटेलिजेंट के बारे में, तो एडवर्ब हो जाएगा। एडवर्ब के बारे में बताने वाला जो वर्ड होता है ये भी क्या कहलाता है, यहाँ पर एडवर्ब ही कहलाता है। सो, ये तो हमने देख लिया, ये हमारा मुद्दा नहीं है, मेन मुद्दा हमारा यहाँ पर वर्ब और एडवर्ब का है। सो, देखते हैं इसके। सो, बोला जा रहा है यहाँ पर देखिए, he sing always when he is having a shower, तो ऐसा वर्ड जो वर्ब को क्वालिफाई करे, है ना, वो सिंग कैसे करता है, वो गाता कैसे, हमेशा गाता है, है ना। एंड यहाँ पर ये जो एडवर्ब है ना, ये एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी कहलाता है। फ्रिक्वेंसी मतलब जो हमें फ्रिक्वे-, जो हमें बताता है कि किसी चीज के होने की फ्रिक्वेंसी क्या है, वो कितना फ्रिक्वेंटली हो रहा है, हमेशा हो रहा है, कभी-कभी हो रहा है, वीक में एक बार हो रहा है, वीक में दो बार हो रहा है, है ना, ऑफन हो रहा है, रेयर हो रहा है, नेवर हो रहा है, कभी नहीं हो रहा है। तो किसी चीज के, किसी एक्शन के होने की जो हमें फ्रिक्वेंसी बताते हैं जो वर्ड्स, उन वर्ड्स को हम यहाँ पर कहते हैं एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी। एंड यहाँ पर ये ऑलवेज एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी है कि वो जो गाता है ना, गाना गाने की जो एक्शन है ना, उसकी कैसी होती है, हमेशा ही होती है। सो, इससे रिलेटेड एक रूल है गाइस कि जब भी एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी आएगा सेंटेंस में, सो ये हमेशा पहले होगा उस वर्ब के जिस वर्ब को ये क्वालिफाई कर रहा है। मतलब जो मेन वर्ब होगा ना, मेन वर्ब जिस वर्ब को ये क्वालिफाई कर रहा है, जिस एक्शन वर्ड को, मेन वर्ब मतलब होता है क्या, एक्शन, गाना, बोलना, चलना, है ना, एक्शन करना। सो जिस वर्ड को ये क्वालिफाई करता है एडवर्ब, एडवर्ब हमेशा इस वर्ब के पहले। बाकी सारे जो एडवर्ब होते हैं वो जरूरी नहीं है मेन वर्ब के पहले आते हैं, लेकिन adverb frequency, adverb of frequency का ये रूल है कि जिस वर्ब के बारे में ये बताएगा उस वर्ब के हमेशा पहले आएगा। तो यहाँ पर देखेंगे ये तो वर्ब पहले आ गया फिर एडवर्ब, लेकिन गलत है, पहले एडवर्ब आनी चाहिए, पहली पोजीशन एडवर्ब की, फिर यहाँ पर वर्ब आएगा। So it should be sing की प्लेस पर ऑलवेज आएगा एंड ऑलवेज की प्लेस पर यहाँ पर सिंग आएगा। सो यहाँ पर ये जो है ये गलत है। सो देखते हैं यहाँ पर क्या होगा सही आंसर। ही ऑलवेज सिंग, अब सिंग नहीं होगा, सिंग्स आएगा, क्योंकि ही यहाँ पर क्या है, सिंगुलर है, और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्ब भी कैसी होनी चाहिए, सिंगुलर। जैसे कि सिंग्स सिंगुलर होता है, टॉक्स सिंगुलर होता है, वॉक्स भी कैसा होता है, सिंगुलर होता है। वर्ब में एस लगता है तब ये सिंगुलर होता है, एस या ई एस, है ना। नाउन से बिल्कुल अपोजिट होता है, नाउन में एस लग जाता है, जैसे बॉय का अपोजिट, सॉरी प्लूरल बॉयज होता है, गर्ल का प्लूरल, पेन का प्लूरल पेन्स होता है। तो नाउन में जब एस लगता है तब ये प्लूरल बनता है, लेकिन इसका बिल्कुल अपोजिट यहाँ होता है कि वर्ब में जब एस लग जाता है ना तब ये सिंगुलर होता है। तो ही यहाँ पर सिंगुलर एक ही इंसान की बात की जा रही है, सिंग्स होगा, ये एलिमिनेट हो जाता है। ही ऑलवेज सिंग्स, यस ये बिल्कुल गलत, अ, सही है, सॉरी, एडवर्ब पहले आएगा यहाँ पर एंड देन वर्ब आएगा, क्योंकि ये एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है जो हमेशा जिस वर्ब के बारे में बताता है उस वर्ब के पहले आता है। So here option number two would be the correct choice. Always he singing, ये तो गलत है, नो इंप्रूवमेंट भी यहाँ एलिमिनेट हो जाता है। आई होप इस कॉन्सेप्ट को आप कभी भी नहीं भूलेंगे। एंड गाइज, uh, कुछ और एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी भी यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको ये रूल याद हो जाए हमेशा के लिए। एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी जैसे कि मैंने बताया, जो बताता है किसी एक्शन के होने की फ्रीक्वेंसी, जैसे कि यहाँ पर हमारे क्वेश्चन में था ऑलवेज मतलब हमेशा, यूजुअली, यूजुअली मतलब भी हो सकता है हमेशा ही, ओकेशनली, ओकेशनली मतलब क्या होता है कभी कभी, एंड सेल्डम, सेल्डम का मतलब होता है गाइज ना के बराबर। सो कोई एक्शन हो रही है, I seldom go to market, मतलब मैं मार्केट बहुत ना के बराबर, बहुत कभी कभार, दो महीने में एक बार, छह महीने में एक बार चली जाती हूँ। तो सेल्डम मतलब ना के बराबर, ओकेशनली मतलब हमेशा, नेवर मतलब कभी नहीं, I never go to market मतलब मैं कभी नहीं जाती, I hardly go to market, hardly and ये जो सेल्डम होता है दोनों का मतलब सेम ही होता है, ना के बराबर, इतना कम कि ना के बराबर, I hardly go to market. Generally ये भी एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी होता है। ऑफन, ऑफन मतलब हमेशा, मैं हमेशा ही मार्केट जाती हूँ, मैं हर वीक मार्केट जाती हूँ। तो इस तरीके से ये सारे एडवर्ब है एंड हमेशा याद रखना ये एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी वर्ब के, मेन वर्ब के, जिस वर्ब को ये क्वालिफाई कर रहा है उस वर्ब के हमेशा पहले ही लिखे जाते हैं। Next question, So let's check. One of the boys from our school have been selected for national badminton championship. So यहाँ पर देखेंगे, आ, हमें एरर फाइंड करना था। यहाँ पर in, uh, sorry, in the following questions sentences identify the segment which contains the grammatical error. आपको एरर फाइंड करना था। यहाँ पर देखते हैं इस फ्रेगमेंट को, इस सेंटेंस को देखिए, यहाँ पर डिवाइड कर कर दिया गया है एंड आपको बताना है इसके किस पार्ट में, किस फ्रेगमेंट में एरर है। सो वन ऑफ दी जब भी आता है one of the, one of the के साथ जो नाउन होता है, यहाँ पर देखिए बॉयज नाउन है, नाउन हमेशा कैसा होगा, प्लूरल होगा। बॉयज आया, सही है बिल्कुल। फ्रॉम आर स्कूल, हमारे स्कूल से, बिल्कुल सही है। स्कूल यहाँ पर नाउन हो जाएगा, आर यहाँ पर क्या हो जाएगा, पॉजेसिव एडजेक्टिव, पोजेशन बता रहा है हमारी स्कूल। हैव बिन, हैव यहाँ पर बिल्कुल गलत होगा guys, it should be has, क्योंकि ये रूल होता है जब भी वन ऑफ द आता है, वन ऑफ द के साथ नाउन प्लूरल एंड जो वर्ब आएगी ना, ये वर्ब है, वर्ब हमेशा कैसी होनी चाहिए, verb should always be singular with one of the. Has been selected for national badminton championship. So error जो है यहाँ पर सेकेंड पार्ट में है। सो डिटेल में देखते हैं इसको, इस रूल को। जब भी आएगा वन ऑफ द, यहाँ पर नीचे लिख दिया मैंने the, one of the, one of the के साथ अगर कोई एडजेक्टिव आता है, सो वो जो एडजेक्टिव होगा वो एडजेक्टिव हमेशा कैसा होना चाहिए, सुपरलेटिव डिग्री का होना चाहिए। सुपरलेटिव डिग्री मतलब क्या होता है, एडजेक्टिव की तीन डिग्रीज होती है, पॉजिटिव, कंपैरेटिव, सुपरलेटिव। जैसे गुड, गुड का comparative better, superlative best. Tall का कंपैरेटिव टॉलर, सुपरलेटिव क्या होता है, टॉलेस्ट। तो ये जो tallest, biggest, highest, cleverest, smallest, beautiful, more beautiful क्या होता है superlative, most beautiful, most beautiful, most powerful, most courageous, ये सारी सुपरलेटिव डिग्री की एडजेक्टिव्स होती है। सो जब भी वन ऑफ दी आएगा एडजेक्टिव सुपरलेटिव डिग्री का होगा एंड इसके साथ जो नाउन होगी, ये नाउन हमेशा कैसी होगी, प्लूरल होगी, एंड जो वर्ब आएगा ये वर्ब हमेशा कैसा होगा गाइस, सिंगुलर होगा। सो, यहाँ पर जो वर्ब होगा ये वर्ब सिंगुलर होगा, इट शुड बी हैज। तो इसीलिए यहाँ पर जो है सेकेंड पार्ट एरोनियस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
So let's check guys. If बोला जा रहा है if if a few drops of lemon are put in a milk, मतलब कि मिल्क की बात की जा रही है एंड मिल्क में आप अगर फ्यू ड्रॉप्स, कुछ ड्रॉप्स, कुछ बूंदे डालेंगे किसके, लेमन की, तो ये क्या हो जाएगा, इट हैज टर्न सार। अब यहाँ पर देखेंगे ये जो बात की जा रही है, ये जनरल ट्रूथ की बात की जा रही है, बिल्कुल जनरल ट्रूथ है कि आप मिल्क में अगर लेमन को डालते हैं, कोई भी खट्टी चीज़ खटाई डालते हैं, है ना, तो ये कैसा हो जाता है, सार हो जाता है, खट्टा हो जाता है। तो ये बिल्कुल क्या है, जनरल ट्रूथ है। ये ऐसे स्टेटमेंट जो हमें जनरल ट्रूथ्स को बताते हैं या साइंटिफिक फैक्ट्स को बताते हैं, तब यहाँ पर ये दोनों जो क्लॉजेस होते हैं या दोनों जो फ्रेज होते हैं या कह सकते हैं दो जो सेंटेंस है, जैसे यहाँ एक सेंटेंस है कॉमा से दूसरा है, तो ये दोनों जो फ्रेजेस होंगे या क्लॉजेस होंगे ये दोनों कैसे होने चाहिए, हमेशा सिंपल प्रेजेंट में ही होने चाहिए, क्योंकि ये हमें एक जनरल ट्रूथ को बता रहा है कि अगर आप नींबू की कुछ बूंदें डालोगे दूध में, मिल्क में, तो वो क्या हो जाएगा, सार हो जाएगा। तो इट हैज टर्न ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। ये देखिए lemon are put in a milk, ये सिंपल प्रेजेंट में है, तो यहाँ पर ये भी प्रेजेंट में ही आएगा। इट हैज टर्न नहीं, इट टर्न सार आ जाएगा यहाँ पे, इट टर्न सार कि वो सार हो जाता है, क्योंकि जब जनरल ट्रूथ की या साइंटिफिक फैक्ट की बात करते हैं तो दोनों क्लॉजेस हमेशा सिंपल प्रेजेंट में ही होने चाहिए। सो, यहाँ पर जो एरर होगा ये फर्स्ट पार्ट में ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन।
So let's check guys, the Prime Minister along with the other ministers have left for America. अब यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ये बिल्कुल वही, अ, रूल पर बेस्ड है जो कि हमने सबसे पहला क्वेश्चन फ्रेज रिप्लेसमेंट का किया था। वहाँ पर जबकि दो सब्जेक्ट कनेक्टेड है एज वेल एज से, एंड हमने वहाँ देखा था कि जब भी दो सब्जेक्ट कनेक्ट होंगे एज वेल एज से, विथ, अलॉन्ग विद, टुगेदर विद, rather than से, या कह सकते हैं अलॉन्ग विथ से, जब भी दो सब्जेक्ट कनेक्ट होते हैं, यहाँ देखिए फर्स्ट जो सब्जेक्ट है यह है prime minister and second subject है अदर मिनिस्टर। तो यहाँ पर ये दो सब्जेक्ट है, मिनिस्टर्स की बात की जा रही है एंड प्राइम मिनिस्टर के, एंड दो सब्जेक्ट कनेक्टेड है अलॉन्ग विथ से। सो सेम वही रूल यहाँ पर एप्लीकेबल है कि दो सब्जेक्ट जब कनेक्ट होते हैं अलॉन्ग विथ, विथ, टुगेदर, वो सारी मैंने फ्रेज या वर्ड्स लिख के भी आपको दिखाए थे, आप उसे देख सकते हैं फिर से। सो जो वर्ब आती है ये वर्ब हमेशा फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है, वहाँ पर भी सेम यही रूल था। तो यहाँ पर हैव बिल्कुल गलत है, इट शुड बी हैज। हमें ये नहीं देखना है कि दो सब्जेक्ट मिलाकर कितने लोग हैं या क्या हो रहा है प्लूरल सिंगुलर, हमें सिर्फ फर्स्ट सब्जेक्ट पर फोकस करना होता है। So first subject prime minister है, इसके अकॉर्डिंग जो वर्ब होगी ये सिंगुलर होगी, it should be has. So error हमने देखा, एरर यहाँ पर थर्ड पार्ट में हैव लेफ्ट नहीं होगा, क्या हो जाएगा, has left for America. Next question guys.
So let's check guys. I can swim very fast when I was only five. So बोला जा रहा है कि जब मैं सिर्फ पाँच साल की थी या था तब मैं स्विमिंग कर पाता था। सो बात तो पास्ट की की जा रही है, सो यहाँ पर ये कैन नहीं आएगा। कैन क्या होता है? पॉसिबिलिटी, सॉरी पॉसिबिलिटी बताता है एंड ये प्रेजेंट की पॉसिबिलिटी बताता है कि मैं ऐसा कर सकती हूँ। जैसे मैंने कहा आई कैन स्विम, अगर मैंने कहा आई कैन स्विम या मैंने कहा आई कैन राइट, तो मैं लिख सकती हूँ, मैं लिख, लिख सकती हूँ या लिख पाती हूँ। लेकिन यहाँ बोला जा रहा है कि मैं जब पाँच साल की थी मैं तब लिख पाती थी। एंड याद रखना है कि जब भी कोई सेंटेंस पास्ट में होता है ना, सारी वर्ब पास्ट में होती है। सो यहाँ कैन नहीं आएगा, यहाँ पर क्या हुआ, could, I could swim very fast, कि जब मैं पाँच साल की थी तब मैं बहुत फास्ट स्विमिंग कर पाती थी। So here error is in part two, I can swim नहीं, क्या हो जाएगा यहाँ पर, I could swim. Next question, everything that I like to eat are fattening. मतलब मैं जो भी, मुझे जो भी खाना पसंद है वो कैसा होता है, फैटनिंग होता है, फैट बढ़ा देता है, है ना, वेट बढ़ा देता है। सो यहाँ पर देखते हैं everything that I eat to like are fattening. अब ये यहाँ पर देखिए वर्ब है एंड हमेशा याद रखना है सेंटेंस में जितनी भी वर्ब्स होती है उनका कोई ना कोई सब्जेक्ट होता है। सो ये आर नहीं होगा, ये क्या होगा यहाँ पर, इज हो जाएगा, है ना। सो एवरीथिंग, हर चीज जो मैं खाती हूँ, जो मुझे पसंद है खाना, कैसी होती है, ये फैटनिंग होती है। एवरीथिंग हमेशा याद रखना, ये जो है ये इनडेफिनाइट प्रोनाउन है, ये चीजों का नाम ना लेते हुए यहाँ पर ये प्रोनाउन बोल दिया कि एवरीथिंग हर वो चीज। तो जब भी एवरीथिंग या nothing, something, everybody, somebody, nobody, ये सारे इनडेफिनाइट प्रोनाउन जहां भी आएंगे वर्ब हमेशा कैसी होगी, वर्ब हमेशा सिंगुलर ही होगी। So everything that I like to eat क्या हो जाएगा, इज फैटनिंग, ना कि are fattening. So here the correct choice would be option number 4, it should be is fattening. So thank you very much guys. My name is Neelam. Do like, share and subscribe my videos. Thank you very much.